हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की जो हमारी टॉपिक होने वाली है वो क्लास 10th की केमिस्ट्री से है और ये पहला चैप्टर है केमिस्ट्री का क्लास 10th के, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस, यानी रासायनिक अभिक्रियाएं और समीकरण। तो आज हम लोग इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट करेंगे। इंट्रोडक्शन पार्ट में हम लोग देखेंगे कि विभिन्न प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाओं को जो हमारे वातावरण में यानी हमारे आसपास होती हैं, ठीक ना, हमारी डेली लाइफ में वो हमारे आसपास होती है और उन पर हम लोग आज डिस्कशन करेंगे और कुछ NCERT की एक्टिविटी को पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रियाओं या केमिकल रिएक्शन से रिलेटेड, और हम लोग समझेंगे कि केमिकल रिएक्शन में होता क्या है बेसिकली है, ये केमिकल रिएक्शन में क्या क्या, कैसे कैसे चेंजेस आते हैं या हमारे आसपास कैसी रासायनिक अभिक्रियाएं या केमिकल रिएक्शन होता है, इनको हम लोग आज पढ़ेंगे, ठीक ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। और हमारी जो पहली रिएक्शन होगी वो होगी milk is left at room temperature during summer. क्या है? Milk is left at room temperature during summer. यानी कि अगर हम जो दूध है, मिल्क होता है, उसको हम लोग नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर रख दें गर्मी के दिनों में तो क्या होता है, ठीक ना। जो दूध है अगर हम उसको रूम टेम्परेचर या नॉर्मल कमरे पर रख देते हैं तो उसमें क्या चेंजेस आते हैं ये हम लोग देखते हैं, ठीक ना। तो नॉर्मली सी बात है, आपके घर में सभी के यहाँ दूध आता है, सब लोग अगर गलती से दूध बाहर छूट जाता है या हम उसको फ्रिज में रखना भूल जाते हैं तो क्या होता है बच्चों कि उसमें लम्स आ जाते हैं, यानी दूध फट जाता है, ख़राब हो जाता है, ठीक ना। तो ये क्या है? ये एक तरीके का केमिकल चेंज है, केमिकल रिएक्शन हो यहाँ पे। समझिएगा बात क्या हुआ यहाँ पे, समझिए। दूध के अंदर मौजूद होते हैं बहुत ढेर सारे बैक्टीरियाज। क्या होते हैं? बैक्टीरियाज प्रेजेंट होते हैं। वो बैक्टीरिया जो मिल्क का लैक्टोज होता है बच्चों, मिल्क में क्या होता है? लैक्टोज होता है। मिल्क के लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में बदल देते हैं। हिंदी में भी इसको यही कहेंगे, लैक्टिक अम्ल कहेंगे और लैक्टोज ही कहेंगे इसको, ठीक ना। जो बैक्टीरिया होते हैं, मिल्क के बैक्टीरिया होते हैं, वो अपनी संख्या क्या करते रहते हैं, बढ़ाते रहेंगे। जब हम इसको टेम्परेचर यानी नॉर्मल कमरे में छोड़ दिए रख दिए दूध को, तो दूध में जो बैक्टीरिया है वो अपनी संख्या को बढ़ाते रहेंगे, टेम्परेचर के साथ साथ वो बढ़ते जाएंगे, और जब बढ़ते जाएंगे तो दूध खराब हो जाएगा। तो यानी कि वो क्या कर रहे हैं एक्चुअली, वो लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर दिए, यानी कि जो दूध की लैक्टोज थी उसको लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर दिए, जैसे ही कन्वर्ट हुआ तो दूध फट गया। समझ आया बात बच्चों, इतनी बातें, ठीक। तो बहुत पहली बात आपको समझ में आ गई होगी। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात भी हम लोग समझते हैं। लिखा iron nail is left, iron nail is left exposed to humid atmosphere, to humid atmosphere। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ आयरन नेल यानी लोहे की कील या लोहे से बनी हुई कोई भी चीज़, ठीक ना, लोहे से बनी हुई कोई भी चीज़, चाहे लोहे की एक रॉड हो, कुछ भी हो। तो यहाँ पे एक आयरन नेल का जिक्र किया जाता है, यानी लोहे की कील। अगर हम लोहे की कील को नमी वाले वातावरण में, ह्यूमिड मतलब नमी, ठीक ना, नमी वाले वातावरण में एक्सपोज यानी छोड़ दें तो क्या होता है? तो बच्चों आपको पता होगा कि अगर हम किसी भी लोहे की बनी हुई सामग्री, रॉड वॉड कुछ भी हो, कोई भी पदार्थ हो, अगर हम उसको बाहर छोड़ देते हैं, नमी वाले स्थान पर छोड़ देते हैं, तो उसमें लग जाती है जंग। क्या लग जाती है? जंग लग जाती है, जिसको हम लोग नॉर्मल भाषा में कहते हैं, इंग्लिश में उसको कहते हैं रस्टिंग, ठीक ना। उसमें कोरोजन हो जाता है। कोरोजन मतलब होता है एक तरीके से संक्षारण, यानी हिंदी में कहते हैं संक्षारण। आप लोग पढ़े होंगे जब मैं ये चैप्टर what'sApp पे पढ़ा रहा था। तो यही बेसिक से हम लोग आज केमिकल रिएक्शन देख रहे हैं, ठीक। तो क्या होता है कि आयरन की नेल जो होती है या लोहे की कील को जब हम वातावरण में रखते हैं, कैसे वातावरण है, नमी के साथ, तो नमी भी होती है वातावरण में और ऑक्सीजन भी प्रेजेंट होती है, जिससे वो आयरन रिएक्ट करके जंग में कन्वर्ट हो जाता है या रस्ट बना लेता है। जैसे देखिए, अगर रस्टिंग है यानी कि जंग लगेगी तो दो कारणों से लगेगी। वातावरण में ऑक्सीजन होनी चाहिए और साथ ही साथ क्या होना चाहिए, पानी, यानी कि नमी। नमी का सूत्र तो भैया पानी होएगा, तो ये H2O और O2 यानी वाटर की ज़रूरत होनी चाहिए और ऑक्सीजन की ज़रूरत होनी चाहिए, तब कोई लोहे की चीज़ रस्ट में रस्ट लग जाएगा या जंग लग जाएगा। जैसे देखिए Fe आप लोग जानते हो लोहा है सॉलिड, इसकी हम रिएक्शन कराएं या रिएक्शन का ये जब एटमॉस्फेयर में रहेगा तो ऑक्सीजन मिलेगी, और अगर नमी भी है उस जगह पर तो ये रिएक्ट करके बनाएगा बच्चों Fe2O3 into XH2O, ये होता है आपके रस्ट का फॉर्मूला या जंग का फॉर्मूला। यहाँ पे बच्चों XH2O क्यों लगा है, यानी कि यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल जो है H2O है, वाटर के जो अणु हैं वो कितनी भी संख्या में हो सकते हैं, X की जगह कोई भी नंबर हो सकता है, इसलिए वहाँ पे X लगा दिया गया है, ठीक ना। तो ये होता है रस्ट का फॉर्मूला, यानी कि जब हम कोई भी लोहे की कील को या लोहे से बनी हुई चीज़ को अगर ऐसी जगह रखें जहाँ पे उसको अच्छी खासी ऑक्सीजन मिल रही है और उस जगह पे नमी भी हो, तो क्या होता है, वो उसमें रस्टिंग आ जाएगी, यानी एक ब्राउन रेडिश ब्राउन कलर की लेयर चढ़ जाएगी, ठीक ना। और ये बारिश के दिनों में ज़्यादातर हमको देखने को मिलता है, ठीक ना। अगर इससे संबंधित एक चीज़ आप लोग देखें तो मान लीजिए ये एक टेस्ट ट्यूब है, मान लीजिए इस टेस्ट ट्यूब में मैंने वाटर लिया है और एक लोहे की कील समझ लीजिए ली है, पानी है, वाटर है और आयरन नेल है, समझ जाइए क्या है, आयरन नेल यानी लोहे की कील, ठीक ना। अब आप जान रहे हो कि इस ट्यूब में हवा भी है, तो ये जो एयर है ये पानी में क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। तो यानी यहाँ क्या मिल गया, एयर भी मिल गई, एयर में क्या है, ऑक्सीजन, और क्या हुआ, वाटर भी मिल गया। जब एयर और वाटर मिल गया किसी चीज़ को, पानी मिल गया, तो ये जो लोहे की कील है इसमें जंग लगना, रस्ट आना शुरू हो जाएगा, रस्टिंग इसमें क्या हो जाएगी, शुरू हो जाएगी, ठीक ना, जंग लगना शुरू हो जाएगा। इसी तरीके से आप समझ सकते हो, अगर ये मैंने वाटर लिया और ये आप देख रहे हो एक नेल है यानी कील, आयरन नेल, वाटर, और इसके ऊपर अगर हम एक ऑयल की लेयर बिछा दें, यानी पानी के ऊपर अंदर हम डालें कील और कील के ऊपर एक ऑयल, कोई भी ऑयल हम लोग डाल करके अगर लेयर बना देते हैं तो यहाँ पे एयर होगी, तो ये एयर जो है बच्चों ये पानी में घुल नहीं पाएगी, पानी में घुल नहीं पाएगी। क्यों? क्योंकि ऑयल क्या होता है वो उसको आने से रोकेगी, एयर को आने से रोकेगी। तो यहाँ पे क्या होगा बच्चों, इस कंडीशन में ये जो लोहे की कील है इस पर किसी प्रकार की रस्टिंग नहीं होगी, क्योंकि रस्टिंग के लिए क्या चाहिए बच्चों, पानी तो चाहिए ही चाहिए, साथ में क्या चाहिए, एयर यानी ऑक्सीजन भी चाहिए। तो ये ऑक्सीजन या एयर इसमें नहीं आ पा रही है, क्यों? क्योंकि ऑयल एक प्रोटेक्शन लेयर की तरह काम कर रहा है, तो यहाँ पे जंग नहीं लगेगा इस ट्यूब में, ठीक। और क्या देख सकते हैं, एक और एग्जाम्पल समझ सकते हैं।
एनहाइड्रस CaCl2 लेते हैं बच्चों। ये CaCl2 क्या होता है बच्चों, एनहाइड्रस, यानी एक हमने आयरन नेल ली और CaCl2 को एनहाइड्रस मतलब होता है निर्जल, निर्जल मतलब क्या होता है अभी समझाता हूँ। यहाँ पे एयर है तो बच्चों ये एनहाइड्रस जो CaCl2 होता है, जो वाटर में उपस्थित, सॉरी जो एयर में उपस्थित ऑक्सीजन है उसको क्या करता है बच्चों, ऑब्जर्व कर लेता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर जितने भी ये जो आयरन नेल है इसमें जंग नहीं लगेगा, क्योंकि ये चीज़ क्या करती है, इस नमी भरे वातावरण को क्या कर लेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी। नमी वाले वातावरण को जब एब्जॉर्ब कर लेगी तो यहाँ पे सिर्फ बचेगी ड्राई एयर। क्या बचेगी बच्चों, ड्राई एयर। और ड्राई एयर से इसमें कोई जंग लगने वाला नहीं है। जंग लगने के लिए आप लोग या रस्टिंग लगने के लिए प्रॉपर्टी आप जान लीजिए कि पानी होना चाहिए और ऑक्सीजन होना चाहिए। तो इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक ना। रस्ट सिर्फ और सिर्फ जब पानी रहेगा और ऑक्सीजन रहेगा तभी लगेगा, और किसी केस में नहीं लगने वाला, ठीक। इसको रब करते हैं, अगली बात देखते हैं, समझिए। अगली जो हमारी बात होने वाली है वो तीसरी बात है, in the process of photosynthesis, photosynthesis यानी प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया हिंदी में कहते हैं फोटोसिंथेसिस को। इसमें क्या होता है, इसमें आप जानते हो कि एक प्लांट होता है, ये प्लांट जो होगा, ये plant in the presence of sunlight, क्या सूर्य के प्रकाश में जो इस प्लांट की पत्तियां होती हैं वो एनवायरनमेंट से लेती हैं CO2 और अपने रूट के मदद से लेती हैं क्या, वाटर। CO2 और वाटर लेकर के ये जो पत्तियां होती हैं वो किसी भी प्लांट के लिए फूड फॉर्मेशन करती है या भोजन का निर्माण करती है। कैसे देखते हैं, तो यही प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया होती है। तो इसमें क्या होता है बच्चों, एग्जाम्पल से समझते हैं रिएक्शन से। CO2 वातावरण से ली, किसने, पत्तियों ने लिया, जड़ों ने या रूट ने वाटर लिया नीचे से, और सूर्य की उपस्थिति में, सनलाइट की प्रेजेंस में, और एक बात और, क्लोरोफिल, पत्तियों के पास क्या होता है, क्लोरोफिल, उसकी मदद से ये जो CO2 और H2O है ये कन्वर्ट हो जाता है बच्चों हमारा ग्लूकोज यानी एनर्जी में।
किस में कन्वर्ट हो जाता है? ग्लूकोज में, और ऑक्सीजन गैस क्या हो जाती है? बाहर निकल जाती है। तो ये प्रोसेस क्या था बच्चों? फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस भी क्या है? एक तरीके का केमिकल रिएक्शन है। ये जितनी भी चीज़ें हैं सब केमिकल रिएक्शन है, ठीक ना। ये सब हमारे आस पड़ोस में ही होती, लेकिन हमें पता नहीं चल पाता है, ठीक। चलिए अगली बातें देखते हैं, इसको मिटाते हैं। अगली बात देख लीजिए, कुकिंग, फूड कुकिंग में भी आप इस्तेमाल, जब आप खाना बना रहे होते हैं, जब खाना बन रहा होता है तो खाना बनते वक्त बच्चों वो खाने में बहुत ढेर सारे चेंजेस आते हैं। जैसे आप देखोगे कलर चेंज हो जाता है, ठीक ना। फूड पहले क्या था, एक तरीके से वो कच्चा मटेरियल था, फिर बाद में वो पक जाता है, तो बहुत ढेर सारे चेंजेस होते हैं, ठीक ना। मसाले आपने डाले, कच्चे थे, पक गए, ठीक ना, कलर में चेंज आ गया। तो ये सब सारी चीज़ें क्या है, ये भी एक प्रकार की केमिकल रिएक्शंस होती है, ठीक ना। तो फूड का पकना भी क्या है, केमिकल रिएक्शन है, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। रब करते हैं और कुछ और बातों पर और रिएक्शंस पर डिस्कशन करते हैं। ये सारे रिएक्शन बेटा हम लोग अपने आस पड़ोस में देखते हैं डेली लाइफ में। डेली लाइफ में ये सारे रिएक्शन हमारे आस पड़ोस में होते रहते हैं और हम लोग इसको देखते रहते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता सही में ये केमिकल रिएक्शन है। तो आज से आपको पता चल जाएगा कि हाँ भैया ये केमिकल रिएक्शन है। चलिए और क्या चीज़ें हो सकती हैं, और हो सकती है बच्चों पांचवी बात, रेस्पिरेशन यानी श्वसन। आदमी सांस लेता है ना, श्वसन लेता है, तो उसमें होता क्या है बच्चों, जब हम लोग इनहेल कर रहे होते हैं, इनहेल, तो हमारे बॉडी में जाती है ऑक्सीजन, ठीक, ऑक्सीजन जाती है। ऑक्सीजन डिफरेंट प्लेसेस पे जाती है जहां पर उसको ज़रूरत होती है, ठीक ना, जाती है हमारी बॉडी में, डिफरेंट सेल्स में जाती है और वहां पर इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन को करके वहां से हमारे CO2 को लाती है और जिसको हम एक्सहेल करके बाहर निकाल देते हैं। समझ है बात? तो यहाँ बेसिकली होता क्या है समझिएगा, जब रेस्पिरेशन होता है, क्या होता है रेस्पिरेशन जब होता है बच्चों, तो हमने ऑक्सीजन ली, ये ऑक्सीजन गई कहाँ पे, हमारी बॉडी के अंदर। बॉडी के अंदर कहाँ गई, सेल्स में। सेल्स में क्या प्रेजेंट होता है बच्चों, ग्लूकोज। सेल्स में होते हैं ग्लूकोज। तो इसने क्या किया, ग्लूकोज को ब्रेक डाउन किया। अभी ग्लूकोज का फॉर्मूला बोले क्या है ना, C6H12O6, ठीक ना। तो ग्लूकोज को के साथ इसने रिएक्शन करके बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड निकाली, वाटर निकाली और एनर्जी बनाई।
जिस एनर्जी को हम कंज्यूम कर लेते हैं और हम अपने काम को करने लगते हैं फर्दर, हम लोग भी तो एनर्जी से चलते हैं ना बच्चों, तो हम लोग ये फूड को एक तरीके से हमारे अंदर जो फूड होता है वो ग्लूकोज को समझ लीजिए, उसको ब्रेक डाउन किया इसने और हमें एनर्जी प्रोवाइड करी, और CO2 gas जो उसने रिलीज़ करी वो बाद में एक्सहेल के थ्रू ब्लड में मिल के बाहर निकल जाती है नाक से, ठीक है। तो ये हमारा क्या था, एज अ रेस्पिरेशन का प्रोसेस था, यानी जब हम सांस ले रहे थे तो वहाँ पे भी एक केमिकल रिएक्शन हुई, ठीक ना बच्चों। इतनी बात क्लियर हो गई होंगी आपको। अगला हम लोग रिएक्शन देखते हैं क्या है, फर्मेंटेशन। आप लोग पढ़े होंगे टेशन of grapes into alcohol, यानी ये क्या है बच्चों, फर्मेंटेशन क्या होता है, अंगूर जो होते हैं ना बच्चों, अंगूर, उसको सड़ाना। फर्मेंटेशन मतलब होता है सड़ाना, हिंदी में, नॉर्मल हिंदी में क्या कह सकते हैं, सड़ाना। जब अंगूर को बच्चों हम लोग सड़ाते हैं ना तो अल्कोहल बनता है, यानी शराब, ठीक ना। अभी देखा होगा आपने शराबियों की बहुत लंबी लंबी लाइन लगी थी। <laughs> तो जब ये कैसे बनती है बच्चों, ग्रेप्स जो होता है, अंगूर जो होते हैं, अंगूर के ग्लूकोज को एक बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया क्या है, एक ईस्ट होता है, ये हम लोग डालते हैं, ईस्ट डालते हैं उसके अंदर और ग्रेप्स को सड़ने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये जो होता है उसकी ग्लूकोज को कन्वर्ट कर देता है किसमें, अल्कोहल में। किसमें कन्वर्ट कर देता है, अल्कोहल में बच्चों। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं बच्चों कि जो ग्लूकोज थी, कैसी ग्लूकोज, ग्रेप्स यानी अंगूर की ग्लूकोज को ईस्ट क्या कन्वर्ट कर देता है बच्चों, शराब यानी इथेनॉल, जो पीने वाली शराब होती है, और CO2 gas में CO2 निकल जाती है, इथेनॉल बच जाता है। इसमें बच्चों होता क्या है, बड़े बड़े लकड़ी के कंटेनर लेते हैं हम लोग, लकड़ी के कंटेनर में हम लोग जिस चीज़ की शराब बना रहे हैं उसको छोड़ देते हैं। जैसे अंगूर है तो अंगूर को छोड़ दिया ईस्ट मिला के, और ये सड़ता जाता है, सड़ता जाता है, तो इसका ग्लूकोज कन्वर्ट हो जाता है किसमें, इथेनॉल यानी वाइन यानी शराब में, ठीक ना। तो fermentation of grapes into alcohol या वाइन हम लोग कह सकते हैं इंग्लिश। तो ये होता है, ये भी क्या है, केमिकल प्रोसेस है बच्चों। ग्लूकोज कन्वर्ट हो गई किसमें, इथेनॉल यानी अल्कोहल में, ठीक ना। चलिए अगली बात समझ सकते हैं क्या है आप, हाँ जैसे डाइजेशन प्रोसेस भी हम लोग बहुत पढ़ के आए थे अभी पीछे व्हाट्सएप क्लास जब चली थी, तो डाइजेशन प्रोसेस में भी क्या होता है, अलग अलग प्रकार के एंजाइम्स हम लोग देख रहे थे हमारी बॉडी में अलग अलग चीज़ों का ब्रेकडाउन करते हैं। तो डाइजेशन प्रोसेस भी क्या होता है, इसको हम लोग डिटेल में बायो में समझेंगे। यहाँ पे भी आप समझ लीजिए जो डाइजेशन प्रोसेस होता है, जो पाचन क्रिया होती है, उसमें भी कई ढेर सारे हमारे क्या होते हैं, केमिकल चेंजेस होते हैं, केमिकल रिएक्शन होती है, ठीक ना।
आखिरी बात बच्चों, आठवीं बात करके इस केमिकल रिएक्शन को ख़त्म करते हैं। हमारे माइंड यानी दिमाग में भी बहुत ढेर सारे केमिकल रिएक्शन होते हैं, ठीक ना। आपको कभी फील हुआ होगा कि आप खुश होते हैं, खुश होते हैं ना बच्चों, खुश हैं, हैप्पी हैं, तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि आपके दिमाग में एक हार्मोन या एक केमिकल है जिसका नाम होता है डोपामाइन। क्या बच्चों? डोपामाइन। ये ज़्यादा मात्रा में रिलीज हो रहा है। इसका मतलब क्या होता है? प्लेजर होता है, प्लेजर देना यानी खुशी देना, हैप्पीनेस फील कर रहे हो आप, ज़्यादा खुश हो, तो यानी आप समझ जाइए कि आपके में क्या डोपामाइन रिलीज हो रहा है, जैसे आप खुशी का अनुभव कर रहे हो, ठीक ना, हंसने का फीलिंग आ रही है आपको, बहुत अच्छा अच्छा लग रहा है, तो डोपामाइन, ठीक ना। और एक और होता है एड्रेनालिन। ये क्या करता है बच्चों? जब आप दुखी हो, सैड हो, ठीक ना, परेशान हो, तो ये रिलीज होता है, ठीक ना, सैडनेस के लिए, दुखीपन के लिए, चिंता के लिए, ठीक। तो इस तरीके से आपके दिमाग में भी कई ढेर सारे हार्मोन्स होते हैं, ठीक ना, जो रिलीज होते हैं समय समय पर हमारी फीलिंग्स के साथ, तो वो भी क्या है, एक तरीके का केमिकल चेंज है। क्लियर है बच्चों बात? ठीक। चलिए इतनी बातें हो गई जो हमारे आसपास में इतने ढेर सारे रिएक्शन होते हैं जो हम लोग को पता नहीं था, लेकिन आप पता चल गया है, ठीक ना। अब देखिए क्या होता है, इसको मैं रब करता हूँ और कुछ एक्टिविटी है हमारी बुक में, उसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे, कुछ एक्टिविटीज़ को देखेंगे, ठीक। किसी को अगर कोई डाउट होगा बच्चों तो व्हाट्सएप जो हमारा नंबर है उस पर हम लोग को मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे हम लोग पढ़ सकें और देख सकें और आपके डाउट को क्लियर कर सकें, ठीक। चलिए, जैसा कि पता है बच्चों कि आज की क्लास जो है वो अनपेड है, यानी कि फ्री में सबको दिखाई जा रही है, जितने लोग हैं सब लोग फ्री में देख रहे हैं। तो मेरा उद्देश्य यही है बच्चों कि आपको सभी को एजुकेशन मिले, लेकिन हम लोग भी मेहनत करते हैं बच्चों, डेटा लगता है, सारी चीज़ें हैं। खैर, तो हम लोग के मोटिवेशन के लिए भी कोई चीज़ें होनी चाहिए जिससे हम लोग मोटिवेट रहें और आगे के लिए आप लोग को क्लासेस लेते रहें आप लोग की। तो उसके लिए हम लोग पेड क्लास लाए, क्योंकि हम लोग लगभग 2 महीने से तो अनपेड क्लासेस चला ही रहे थे। तो हम लोग के मोटिवेशन के लिए भी ये चीज़ें होती हैं कि हम लोग भाई नेट है, बहुत ढेर सारी चीज़ें, और जितना भी आपसे पैसा लिया जा रहा है वो कोई बहुत ज़्यादा तो नहीं है, आपको डेडिकेशन के साथ टीचर मिल रहा है, सारी चीज़ें आपकी क्लासेस चल रही हैं, ठीक। तो ये सारी बातें रहती हैं। चलिए खैर, अब हम लोग देखते हैं एक्टिविटी के बारे में जो हमारी NCERT book में दी गई। एक्टिविटी नंबर 1 देखते हैं। एक्टिविटी या क्रियाकलाप, हिंदी में कहते हैं क्रियाकलाप, एक्टिविटी।
एक्टिविटी 1 है क्या? एक्टिविटी 1 है बच्चों burning of magnesium ribbon in air. Burning of magnesium ribbon in air. Magnesium की रिबन या स्ट्रिप, पतली सी रिबन, रिबन आप जानते हैं, मैग्नीशियम की अगर कोई स्ट्रिप हो या रिबन हो, सॉरी, अगर उसको हम लोग एयर के प्रेजेंस में बर्न करें यानी जलाएं तो क्या होता है? ये एक्टिविटी है, ठीक ना, हमारी बुक में दी गई है। अगर जलाते हैं तो क्या होता है, ठीक ना। मैग्नीशियम रिबन यानी कि नॉर्मली मैग्नीशियम से ही बात हो रही है, रिबन मैग्नीशियम की एक रिबन है, ठीक ना। तो क्या होता है बच्चों, सबसे पहले हम लोग लेते हैं एक सैंड पेपर। सैंड पेपर जानते होंगे, जिससे हम लोग पेंटिंग वगैरह होती है, जो घिसने के वगैरह के काम आता है, ठीक ना, वो सैंड पेपर। तो सैंड पेपर को हम लोग क्या करते हैं, मैग्नीशियम रिबन पर हल्का हल्का चलाते हैं। अगर उसके ऊपर किसी प्रकार का मटेरियल या ऑक्साइड वगैरह कुछ चिपका हुआ है तो वो हट जाए और हमें जो रिएक्शन हो वो अच्छी खासी, यानी बर्न करें तो ठीक ठाक हमें रिएक्शन हमारी कंप्लीट हो सके, ठीक। तो क्या होता है बच्चों, जब हम मैग्नीशियम रिबन है, मान लीजिए मैग्नीशियम की रिबन ऐसे समझिए, मान लीजिए ये एक बर्नर ले लिया मैंने, बर्नर यानी कि जहाँ से आग निकल रही है, फायर निकल रही है, ठीक ना, ये बर्नर है। अब इस बर्नर में हम लोग मैग्नीशियम की रिबन ऐसे को क्या करते हैं, जलाते हैं। तो क्या होता है देखिएगा, ये मैग्नीशियम रिबन है, मैग्नीशियम रिबन को जलाते हैं तो क्या होता है, जब बच्चों जलाएंगे तो मैग्नीशियम रिबन अपने आप तो जल नहीं जाएगी, तो बर्निंग के लिए हेल्पफुल होती है कौन सी गैस, ऑक्सीजन। और वातावरण में क्या प्रेजेंट है, ऑक्सीजन, हमारे पूरे एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन प्रेजेंट है एयर में। तो जैसे हम रिबन को ले गए इस बर्नर के पास, तो वो क्या होगा, बहुत तेज़ी के साथ जलेगा, बहुत तेज़ी के साथ क्या होगा, एक डैजलिंग फ्लेम के साथ, डैजलिंग फ्लेम मतलब बहुत तेज़ रोशनी के साथ जलेगा, और फिर उसके बाद ये वाइट पाउडर में कन्वर्ट हो जाएगा। फील करिए बच्चों, क्या जब मैग्नीशियम रिबन को हमने जलाया in the presence of oxygen, तो ये कन्वर्ट हो गया मैग्नीशियम के ऑक्साइड में, ठीक ना, जो कि कैसा हमें मिलेगा, एक वाइट पाउडर की तरह मिलेगा। और जलेगा कैसे, डैजलिंग फ्लेम के साथ, यानी कि अचानक से बहुत तेज़ी के साथ लौ जलेगी। इसीलिए बच्चों ये रिएक्शन करते वक्त हम लोग एक UV protector glass, sun glass, इस तरीके से यूवी प्रोटेक्शन वाला ग्लास लगा लेते हैं, चश्मा लगा लेते हैं, जिससे कि जब ये खूब तेज़ी के साथ जले तो हमारी आंखों की रेटिना पर असर ना डाले, जिससे हमारी रोशनी ना खराब हो, ठीक ना। तो मैग्नीशियम को जब हम जलाते हैं in the presence of oxygen, magnesium ribbon को, तो वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, MgO यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड में, ठीक है। ये क्या थी, एक केमिकल रिएक्शन थी जिसमें वाइट पाउडर मिलता है हमें, और ये बहुत ही तेज़ी के साथ यानी डैजलिंग फ्लेम के साथ जलती है। क्लियर है, बहुत तेज लौ के साथ, ठीक ना। चलिए, ये तो थी एक्टिविटी 1 की बात। अब हम लोग बात करते हैं बच्चों एक्टिविटी 2। एक्टिविटी 2 की बात करते हैं। एक्टिविटी 2 क्या होती है, क्या कह रही है एक्टिविटी नंबर 2 हमारी, क्या कह रही है देखिए, mixing of lead nitrate solution with potassium iodide solution. Mixing of lead nitrate solution with potassium iodide solution, यानी कि लेड नाइट्रेट के विलयन को अगर पोटेशियम आयोडाइड के विलयन के साथ मिलाते हैं तो क्या होता है। पहली बात समझिए, ये है पोटेशियम आयोडाइड, ये है लेड नाइट्रेट, समझिएगा बच्चों बात, ठीक ना। जब हम इसको पानी में मिलाएंगे ये अपने आयनों में टूट जाएगा, इतनी बात समझ में आ गई होगी आपको। पानी में मिलाएंगे प्लस अलग माइनस अलग, इसको भी पानी में मिलाएंगे तो प्लस अलग और माइनस अलग हो जाएगा, ठीक, समझ जाओ बात आपको। दोनों का सॉल्यूशन या दोनों का जो विलयन होता है वो होता है कलरलेस, यानी जैसे वाटर का कलर होता है ना, कोई कलर नहीं होता, उसी तरीके से होता है कलरलेस, कोई रंग नहीं होता है। लेकिन जैसे ही हम पोटेशियम आयोडाइड को मिला रहे होते हैं किसमें, लेड नाइट्रेट में, तो जैसे मानिए ये बीकर है, इसमें लेड नाइट्रेट है और यहाँ पे दूसरा एक कोई मटेरियल है या पदार्थ, कोई कंटेनर है जिसमें पोटेशियम आयोडाइड है। जैसे पोटेशियम आयोडाइड गिरेगी और इस लेड नाइट्रेट की सरफेस को टच करती है तो बच्चों ये कलर में चेंज हो जाता है, येलो कलर का हो जाता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि समझिए, दोनों थे कलरलेस, लेकिन जैसे ही एक दूसरे के संपर्क में आए तो हुई क्या, केमिकल रिएक्शन, जिसकी वजह से ये किस में कन्वर्ट हो गए, येलो कलर में कन्वर्ट हो गए। किसमें चेंज हो गए, येलो कलर में। तो यहाँ पे बेसिकली होता क्या है बच्चों, ये पोटेशियम इसके साथ अटैच हो जाती है और ये लेड इस आयोडाइड के साथ अटैच हो जाता है। यानी हमारे पास प्रोडक्ट बनने को क्या मिलता है, यानी जब ये रिएक्शन होती है तो बच्चों हमारे पास पोटेशियम नाइट्रेट बन जाता है और लेड आयोडाइड बन जाता है, और ये लेड आयोडाइड ही येलो कलर का एक ठोस यानी सॉलिड मटेरियल होता है। जब कलर चेंज होता होता है, यानी कि जब विलयन को मिलाया जाता है सॉल्यूशन को, तो ये येलो कलर नीचे आकर के थोड़ी देर बाद जम जाता है, जिससे हम लोग समझ सकते हैं कि ये जो येलो कलर है कोई सॉलिड है जो नीचे जा कर के बैठ गया आखिरी में, ठीक ना। यानी जब पोटेशियम आयोडाइड और लेड नाइट्रेट को मिलाया गया, लेड नाइट्रेट को सॉल्यूशन को पोटेशियम आयोडाइड में जैसे ही मिलाया तो एक कलर चेंज हो गया, येलो कलर का हो गया, और वो येलो कलर थोड़ी देर बाद नीचे बैठ गया, यानी वो बेसिकली क्या था, lead nitrate, sorry lead iodide. Clear है बच्चों बात, इतनी बात समझ में आ गई होगी आपको। तो ये क्या था, एक एक्टिविटी थी आपके बुक में NCERT में दी होगी। Activity number 2, mixing of lead nitrate solution. Lead nitrate विलयन को अगर हम पोटेशियम आयोडाइड विलयन के साथ मिलाते हैं तो क्या होता है, यही होता है कि कलर चेंज हो जाता है। दोनों कलरलेस थे, पानी की तरह दिखने वाले कलरलेस रंगीन, जैसे ही मिलाया गया तो पीले रंग के हो गए। पीले रंग के क्यों हो गए, क्योंकि केमिकल रिएक्शन हुई। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई होगी। हम लोग लास्ट एक्टिविटी देखते हैं, रब करते हैं और एक्टिविटी देखते हैं। देख लीजिए आप लोग बच्चों, जहाँ जहाँ आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होगी व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा, तो आपकी प्रॉब्लम को हम लोग वहाँ पे एड्रेस कर लेंगे, ठीक ना। लास्ट बात देखते हैं बच्चों, आखिरी एक्टिविटी नंबर 3 है, mixing of zinc granules with HCl और H2SO4। यानी कि जिंक के छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स, मतलब क्या होते हैं, टुकड़े, जिंक के छोटे छोटे टुकड़े हैं। अगर हम उनको कोई भी एक विलयन, कोई भी एक विलयन कह रहा हूँ, कोई भी एक एसिड, चाहे HCl हो चाहे H2SO4 में हम लोग रिएक्ट या डालते हैं तो क्या होता है, समझिएगा बात बच्चों। ये एक बीकर है, समझिएगा, पहले मैं समझा देता हूँ फिर आप लोग को। देखिए ये बीकर है, इस बीकर में एक ट्यूब लगी हुई है ना, एक ट्यूब लगी हुई है जो कि यहाँ से अंदर निकलने वाली गैस को बाहर ले जाएगी, ठीक ना, बाहर की तरफ ले जाएगी। इसमें भरा है बच्चों एक डाइल्यूटेड हमने लिया H2SO4 का सॉल्यूशन लिया है, और इसमें हम लोग जिंक के टुकड़े को मिला दिए हैं। जो जिंक के छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स हैं यानी टुकड़े हैं, उसको हम लोग मिला दिए हैं। होता क्या है बच्चों, जैसे ही आप एसिड में जिंक डालोगे तो बहुत बुलबुले निकलेंगे। बुलबुले यानी कहने का मतलब क्या है, जैसे आप कोल्ड ड्रिंक देखते हो, कोल्ड ड्रिंक में जब आप डालिए स्प्राइट को डालिए गिलास में, तो देखते हो कि छोटे छोटे बुलबुले निकलते हैं ना, वो एक्चुअली क्या होती है, CO2 रहती है, ठीक ना, डिजॉल्व गैस रहती है। इसी तरीके से जब हम जिंक को डाइल्यूटेड H2SO4 में मिलाते हैं तो बहुत ढेर सारे इसी तरीके से बबल्स बनते हैं इस सॉल्यूशन के अंदर, इस एसिड के अंदर, और वो बबल्स होते हैं बच्चों हाइड्रोजन गैस के। किसके होते हैं? हाइड्रोजन गैस के। और ये हाइड्रोजन गैस इस पाइप के थ्रू, इस ट्यूब के थ्रू, जो ट्यूब लगी है, जब बाहर की तरफ निकलते हैं और अगर हम इनके सामने कोई भी माचिस या कोई भी लाइटर लेकर के आते, कोई भी धीरे से एक आग को लेकर के आएंगे, कोई भी लाइटर को हम ऐसे लेके आएंगे, तो वो फ्लेम को और बर्न कर देती है, यानी फ्लेम को और तेज़ी के साथ कर देती है। कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर यहाँ पे हम एक माचिस लेकर के आए हैं तो उसमें इतनी सी फ्लेम है, लेकिन जैसे ही हम इसके सामने लाए हैं तो ये फ्लेम और बढ़ जाएगी, ठीक है। यानी ये बर्निंग में क्या करती है, बर्निंग को और तेज कर देती है, यानी बर्निंग के प्रोसेस को और तेज करा देती है। कौन? हाइड्रोजन गैस, ठीक। तो होता क्या है बेसिकली बच्चों, जब जिंक H2SO4 के साथ रिएक्ट करती है डाइल्यूटेड, डाइल्यूटेड मतलब होता है पतला, आपको पता होगा, तो ये बनता है बच्चों ZnSO4 और ये H2 gas release होती है, जो कि क्या करती है, फ्लेम को यानी बर्निंग को और तेज कर देती है, इजी बर्निंग, ठीक ना। क्लियर है बच्चों बात? तो ये चीज़ें हमने आज एक्टिविटी देखी। तो हमने देखा क्या बच्चों, केमिकल रिएक्शन हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? केमिकल रिएक्शन या केमिकल चेंजेस हो रहे हैं, ठीक ना। तो ये केमिकल चेंज आप अभी यहाँ समझ लीजिए दो तरीके के होते हैं, एक फिजिकल होते हैं और एक केमिकल होते हैं। केमिकल रिएक्शन या केमिकल चेंजेस जो होते हैं बच्चों वो दो तरीके के होते हैं, एक फिजिकल होते हैं और एक केमिकल होते हैं। फिजिकल में क्या होता है बच्चों, फिजिकल चेंज ऐसा चेंज होता है जिसमें कोई भी जो पदार्थ है उसकी स्टेट्स में परिवर्तन होता है, यानी अवस्था परिवर्तन हो जाए, या उसके कलर में चेंज हो जाए, या उसके शेप में कोई परिवर्तन आ जाए, या उसके आप कह सकते हो कि डेंसिटी में कोई परिवर्तन आ जाए। डेंसिटी यानी घनत्व होती है बच्चों हिंदी में। तो ये क्या है, जैसे समझिएगा, आपने लिया पानी, पानी का फॉर्मूला तो H2O ही होता है, चाहे वो लिक्विड फॉर्म में हो या सॉलिड फॉर्म में हो और या गैसियस फॉर्म में हो।
वाटर मॉलिक्यूल्स तो भैया H2O ही रहने वाले हैं। तो आप बर्फ को जब धीरे धीरे गलाएंगे, बर्फ को धीरे धीरे गलाएंगे तो वो पानी में चेंज होगा, यानी अपनी अवस्था में परिवर्तन करेगा। और गर्म करेंगे तो गैस के फॉर्म में वेपर बन जाएगा, वाटर वेपर। तो कहने का मतलब ये हुआ बच्चों कि वो अपने फिजिकल चेंजेस का, यानी अपनी अवस्था परिवर्तित कर रहा है। तो इस तरीके का चेंज होता है फिजिकल चेंज, अवस्था परिवर्तन। अगर रंग बदल जाए, ठीक ना, तो वो भी क्या है, अवस्था परिवर्तन है, ठीक ना। अवस्था सॉरी रंग बदल जाए तो वो कैसा चेंज है, वो भी क्या है, फिजिकल चेंज है, भौतिक परिवर्तन हिंदी में कहते हैं। और रासायनिक परिवर्तन या केमिकल चेंज क्या होता है बच्चों? केमिकल चेंज जैसे कि समझिए एक एग्जांपल से, H2 और ऑक्सीजन मिल करके बनाती है H2O, यानी हाइड्रोजन और आपकी ऑक्सीजन मिल करके क्या बनाती है, वाटर। आप जानते हो हाइड्रोजन भी क्या है, गैस है, ऑक्सीजन भी क्या है, गैस है। हाइड्रोजन गैस जो होती है वो ईजिली बर्न होती है, आसानी से जल जाती है, अभी हमने एग्जांपल देखा। और जो ऑक्सीजन गैस होती है वो हेल्प इन बर्निंग, यानी जलने में मदद करती है, इसको भी हमने देखा मैग्नीशियम वाले में एग्जाम्पल में, एक्टिविटी नंबर 1 में। तो हाइड्रोजन गैस की प्रॉपर्टी है कि वो आसानी से जल जाती है, और ऑक्सीजन की ये प्रॉपर्टी है कि वो आसानी से क्या होती है, जलने में मदद करती है। जबकि वाटर क्या होता है, इससे विपरीत, यानी वाटर क्या करता है, इन दोनों को भैया जलने में रोकेगा, मदद करेगा। तो वाटर एज अ लिक्विड है और ये दोनों गैस है, और दोनों की प्रॉपर्टी भी अलग है। आपको पता है कि कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रही होती है तो उसका दो पार्ट होता है, एक लेफ्ट साइड, आगे बात करेंगे इसकी, और एक राइट साइड। तो लेफ्ट वाली साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, रिएक्टेंट बोलते हैं, और राइट वाली साइड को प्रोडक्ट कहते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि जब कोई भी केमिकल रिएक्शन होती है बच्चों, जब कभी भी कोई केमिकल रिएक्शन होती है, जो वहां पर इनिशियल सब्सटेंस है ना, इनिशियल यानी जो हम जिसको हम ले रहे हैं, इनिशियल शुरुआत में जो था, जैसे यहाँ पे ये इनिशियल सब्सटेंस है, इनिशियल सब्सटेंस जो होता है यानी जो प्रारंभिक जो हमारा पदार्थ है, इनिशियल सब्सटेंस है बच्चों, वो चेंज हो जाता है किसमें, न्यू सब्सटेंस में, नए पदार्थों में। जैसे देखिए यहाँ पे ZnSO4 बन गया, यहाँ पे जिंक और H2SO4 था। तो ये होता है केमिकल चेंज, जहाँ पे कोई प्रारंभिक पदार्थ नए पदार्थ में बदल जाता है, और ये इसको यानी नए पदार्थ को हम प्रारंभिक पदार्थ में बदल नहीं सकते हैं।
ठीक ना। यानी अगर यहाँ पे वाटर बन गया तो वाटर को दोबारा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में कन्वर्ट नहीं कर पाओगे। लेकिन जबकि फिजिकल चेंज में अगर कोई भी तुम्हारे पास ठोस अवस्था में वाटर है, यानी कहने का मतलब आइस क्यूब है, और आइस को तुम लोग लिक्विड यानी पानी में चेंज कर सकते हो और फिर से लिक्विड को किसमें, ठोस में कन्वर्ट कर सकते हो। समझ में आ रही है बात बच्चों? इतनी बात समझ में आ गई होगी। फिजिकल चेंज, भौतिक परिवर्तन, ऐसा परिवर्तन होता है जहां पे हम लोग जो अवस्थाएं होती हैं उसको रीगेन कर सकते हैं, दोबारा से ला सकते हैं, लेकिन केमिकल चेंज में हम ऐसा नहीं कर पाते। जो सब्सटेंस बन गया तो बन गया, उसको हम लोग परिवर्तित नहीं कर पाएंगे। क्लियर है बच्चों बात? इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। तो ये नॉर्मली हमने एक तरीके का इंट्रोडक्शन था रासायनिक अभिक्रियाओं पर, कैसे तरीके की केमिकल रिएक्शन हमारे आसपास होते हैं, ठीक ना, कुछ एक्टिविटीज़ को हमने देखा, ठीक ना। इस तरीके से हम लोग आज बेसिक इंट्रोडक्शन की बात थी सिर्फ, और अभी चैप्टर में कई ढेर सारी डेफिनेशन आई, केमिकल रिएक्शन क्या होते हैं, ठीक ना, कितने टाइप्स के होते हैं ये, तो उसको भी हम लोग आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। तो आज का बेसिक सा मतलब यही था कि केमिकल रिएक्शन के बारे में हम लोग समझें, हमारे आसपास जो केमिकल रिएक्शन होती है उसको जानें, कुछ एक्टिविटीज़ को समझें कि कैसे केमिकल रिएक्शन होती हैं, कैसे चेंजेस आते हैं, किस तरीके के चेंजेस होते हैं, फिजिकल चेंजेस होता है, केमिकल चेंजेस होता है, ठीक ना। और जब कभी भी केमिकल रिएक्शन होती है, कोई इनिशियल जो पदार्थ होता है वो न्यू सब्सटेंस यानी नए पदार्थ में चेंज हो जाता है और हम उसको दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते, यानी दोबारा जो पदार्थ बना उसको इनिशियल वाले में कन्वर्ट नहीं कर पाते। ठीक बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल इसी तरीके से, और आप।